Hello everyone, welcome back to the channel. तो कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। और मेरे पास कई लोगों के कमेंट आए हैं और कई लोगों का क्वेश्चन आया हुआ है कि मैं अपनी pregnancy diet chart बताऊं या आप सभी के साथ शेयर करूं कि मेरी pregnancy diet chart क्या थी, मैं क्या खाती थी, क्या नहीं खाती थी और क्या होती थी मेरी दिनचर्या, मैं दिन की शुरुआत कैसे करती थी और रात तक क्या क्या चीज़ें खाती थी और कैसे अपना ध्यान रखती थी। तो सारी चीज़ें मैं आपसे आज शेयर करूंगी और अपना जो मेरा ऑनेस्ट मेरा अपना जो मेरा प्रॉपर डाइट रूटीन था प्रेगनेंसी के दौरान, तो वो सारा आप सभी के साथ शेयर करूंगी। और और अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। प्रेगनेंसी से रिलेटेड ऐसी ही अच्छी अच्छी videos मैं लेकर आती रहूँगी और आपके सारे सवालों का जवाब देने की मैं कोशिश करती हूँ कमेंट सेशन के थ्रू या फिर आप वीडियो के थ्रू जो भी आपका कमेंट होता है, और या फिर एक इम्पोर्टेंट टॉपिक लगता है मुझे कि इस बारे में मुझे बात करनी चाहिए, तो फिर उस टॉपिक पे मैं videos लेकर आती हूँ। तो चलिए बात करते हैं प्रेगनेंसी के दौरान मेरी डाइट क्या थी। तो प्रेगनेंसी के दौरान मैंने हाँ अपनी डाइट का सबसे सबसे ज़्यादा जो केयर की है, मैंने सबसे ज़्यादा ध्यान रखा है तो वो अपनी डाइट का। मुझे मतलब बहुत बाकी चीज़ों से इतना वो नहीं था कि हाँ इस चीज़ का ध्यान रखना, पर मैंने अपनी डाइट को बहुत ज़्यादा मेंटेन किया था, बहुत ज़्यादा। अगर कोई भी मुझे बता देता था कि प्रेगनेंसी के दौरान आपको ये चीज़ नहीं खानी चाहिए तो मैं उस चीज़ को बिल्कुल अवॉइड करने लगती थी। हालांकि कुछ लोग बोलते थे खाना चाहिए, कुछ बोलते थे नहीं खाना चाहिए, तो मैं दोनों की बात को ध्यान में रखते हुए वो चीज़ स्किप ही कर देती थी कि पता नहीं खाना चाहिए या नहीं खाना चाहिए। तो अगर नहीं खाने से हमारा फ़ायदा है तो हम क्यों ना उस चीज़ को स्किप कर दें। तो ऐसी बहुत सी चीज़ें थी। तो चलिए मैं स्टार्टिंग से बताती हूँ। तो सुबह उठते ही सबसे पहले मैं चाय नहीं पीती थी, जैसे कि मैंने पहले भी बताया है। ऑलरेडी मैंने एक डाइट चार्ट शेयर किया है जिसमें से आप पिक कर सकते हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग आप उस तरह से अपना डाइट चार्ट बना सकते हैं। फिर भी मैं अपना डाइट चार्ट आपके साथ में शेयर करती हूँ। तो मैं सुबह उठते ही ड्राई फ्रूट्स वगैरह कुछ भी नहीं लेती थी क्योंकि मुझे ड्राई फ्रूट्स इतना पसंद नहीं आते हैं। तो सुबह सुबह मैं दूध में हल्की चीनी डाल के दूध पी लेती थी और दूध मैं गरम-गरम ही पीती थी, जैसे चाय पीते हैं तो चाय की जगह मैंने दूध लेना स्टार्ट कर दिया था। और साथ में मैं डायरेक्ट नाश्ता ही करती थी। तो नाश्ते में जो भी चीज़ें होती थी जैसे मेरा फेवरेट रहता है हमेशा से ही पराठे और सब्ज़ी वगैरह जो भी हो तो वो होता था। या फिर कभी पोहा भी खा लेती हूँ नाश्ते में। आ, मतलब मीठा आ, मैं थोड़ा सा कम पसंद करती हूँ नाश्ते में। अदरवाइज़ आप सेवइयाँ वगैरह अगर खाते हैं, दलिया वगैरह तो ले सकते हैं। मुझे दलिया पसंद नहीं आता, इसलिए मैं दलिया बहुत कम लेती थी, मतलब ज़बरदस्ती का ही ले लेती थी कभी, नहीं तो मेरा पराठे वगैरह होगा वो मैं आराम से खा लूँगी। वो चाहे मुझे मतलब अचार वगैरह के साथ उसके साथ ही खाने को मिल जाए। तो हालांकि अचार वगैरह भी मैं प्रेगनेंसी के दौरान कम खाती थी, कम क्या खाती नहीं थी स्टार्टिंग में डर की वजह से, तो अचार वगैरह भी इतना नहीं खाती थी, थोड़ा बहुत हाँ ले लेती थी, क्योंकि उस समय थोड़ा सा जी मचलाता है, वोमिटिंग आती है, तो थोड़ा बहुत खट्टा खाने का मन होता है, तो थोड़ा बहुत ले लेती थी, पर यूँ माने कि ना के बराबर ही। और साथ में फिर पराठे वगैरह यही होता था मेरा सुबह का नाश्ता। और नौ बजे के अराउंड होता था मेरा ब्रेकफास्ट। उसके बाद मतलब जूस अगर सुबह नाश्ते के बाद मैंने पी लिया तो तो ठीक है, नहीं तो फिर हाँ उसको फ्रिज में लगा के ऑफिस चले जाते थे। और फिर उसके बाद मैं बीच में वही जब मेरा मन होता था दस बजे ग्यारह बजे, तो फिर मैं जूस पी लेती थी। जूस में पीती थी चुकंदर और गाजर का, क्योंकि ठंड के समय में चुकंदर और गाजर का काफ़ी सीजन रहता है तो अच्छा रहता है, तो मुझे डाइजेस्ट हो जाता था और मैं आराम से पी लेती थी, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं थी। और आपको अगर नहीं पसंद है तो आप कोई और जूस ले सकते हैं, कुछ भी, इतने सारे फ्रूट्स आते हैं, आप उसके अकॉर्डिंग जूस ले सकते हैं, ऑरेंज जूस वगैरह जो भी आपको पसंद हो। तो जूस का ऐसा होता था, मैं जूस लेती ही थी डेली। मिक्स फ्रूट जो मतलब हाँ, उसका ट्रॉपिकाना का आता है, तो वो भी मैंने यूज किया हुआ है प्रेगनेंसी के दौरान। वो उसका भी बॉटल रख रहता था मेरे पास में, तो जब भी मेरा मतलब उसका मन नहीं होता था चुकंदर वाला जूस पीने का, तो फिर मैं वो पी लेती थी। तो ये होता था मेरा सुबह का। फिर उसके बाद सीधा मैं बीच में कुछ भी नहीं खाती वाती थी। फिर एक बजे के अराउंड हम सीधा लंच करते थे। तो लंच में मैं पूरा अपना पूरा खाना खाती थी, जैसे कि दाल चावल और सब्जी रोटी सारी चीज़ें। मतलब दाल डेली मेरी डाइट में होती ही थी। लंच में दाल, लंच का मतलब है कि दाल, तो लंच में दाल खाना और एक कटोरी के, के अराउंड पूरे कटोरी भर के दाल मतलब नेसेसरी ज़रूरी थी मेरे लिए। और फिर उसके बाद में लंच के बाद वही मैं थोड़ा सा रेस्ट लेती थी दो बजे के बाद।
दो बजे ये फिर से ऑफिस चले जाते थे लंच करके, तो फिर थोड़ा सा रेस्ट करती थी। और उसके बाद मतलब साढ़े तीन चार बजे एक दो घंटे रेस्ट लेने के बाद फिर मैं ड्राई फ्रूट्स में मुझे सिर्फ मखाने मतलब रोस्ट करके, रोस्ट करके मतलब घी में रोस्ट किए जाते ना, और उसमें हल्का सा नमक लगा के घी में मखाने रोस्ट करके तो कभी वो खा लेती थी, तो इस तरह से। और फिर उस समय मैं थोड़ी सी कॉफ़ी बना लेती थी। चाय को मैं स्किप करती थी और बनाती भी थी तो बहुत कम पत्ती लगा के और सिर्फ दूध में बनाती थी चाय, या फिर मैं कॉफ़ी थोड़ा सा कॉफ़ी पी लेती थी। कॉफ़ी क्योंकि दूध में ही बनती है तो फिर कॉफ़ी ले लेती थी। तो इस तरह से शाम में होता था मेरा। और दिन में मैं एक ही चाय या एक ही कॉफ़ी लेती थी, वो मॉर्निंग में नहीं इवनिंग में। तो चार बजे का राउंड मेरा ये होता था रूटीन। तो फ्रूट्स आप जब भी आपका मन करे आप तब ले सकते हैं। शाम होने से पहले आप अगर फ्रूट्स लेना चाहते हैं तो आप पहले ले लीजिए। मैं क्या करती थी, लंच के बाद फ्रूट्स लेती थी। मेरी ऐसी कुछ मतलब अलग हैबिट है कि लंच के बाद अगर कुछ फ्रूट्स है तो मैं लंच के बाद खाती थी। और मैं बताना भूल गई, लंच में मैं सैलेड ज़रूर लेती थी, जैसे कि खीरा आ, मेरा आ, सलाद में मतलब पसंद आ, सबसे ज़्यादा मुझे पसंद है खीरा, तो मेरी सलाद में मतलब खीरा ज़रूरी होता था। और उसमें गाजर वगैरह आती है ठंड के समय में, तो आप गाजर अगर सलाद में खा लें तो बहुत अच्छी बात है। गाजर हो गया और खीरा है तो खीरा मतलब पानी की कमी नहीं होती है, इसलिए खीरा अच्छा होता है। और इस तरह से फिर जो मेरा रात का खाना होता था तो उसमें मैं जैसे ग्रेवी वाली सब्जी ले लेती थी और राइस और रोटी। तो राइस और रोटी मुझे दोनों चाहिए होता है, लंच में भी और नाइट में भी। और चावल मैं कभी ठंडा नहीं खाती थी प्रेगनेंसी के दौरान, जैसे कि ठंडा चावल, रखा हुआ चावल मैं कभी नहीं खाती थी। तुरंत उतना ही बनाते थे जितना हमें खाना होता था, और रात में भी यही होता था खाना। प्रेगनेंसी के दौरान मैंने मतलब ठंडा खाना भी नहीं खाया है, खाना भी मेरा गर्म और तुरंत का बना हुआ होता था। तो ये सारी चीज़ें मैं छोटी-छोटी चीज़ें बहुत ज़्यादा मेंटेन करके रखती थी, बहुत ज़्यादा ध्यान में रखती थी कि अगर तुरंत का बना हुआ खाना या फिर खाने अगर सब्जी वगैरह है तो आप उसको गर्म करके खा लीजिए, रोटी भी है आप गर्म करके खाइए तो उसकी बात अलग होती है। और रखा हुआ खाना मतलब ठंडा खाना नहीं खाती थी, तो ऐसा मैं करती थी। और इसमें कोई वो नहीं है, आपकी चॉइस है, आप कैसे भी खा सकते हैं। अगर मेरी डाइट की बात करेंगे तो मैं कुछ ऐसे ही फॉलो करती थी। और उसके बाद रात में ग्रेवी वाली सब्जी हो गई और ये हो गया। और कभी-कभार दाल रात में भी चल जाती थी। दाल का हम लोग की डाइट प्रेगनेंसी में ही नहीं, वैसे भी हम दाल मतलब रेगुलर डेली बनती है और कभी-कभी नाइट में भी दाल ही बन जाती है, दाल चावल। रात में सोने से पहले दूध में प्रोटीन पाउडर पीना।
मतलब मेरा मन हो ना हो, एक ज़बरदस्ती का मुझे पीना ही होता था कि हाँ रात में सोने से पहले दूध में प्रोटीन एक्स जो पाउडर होता है वो मैं नहीं, प्रेगनेंसी का जो आता है प्रोटीन एक्स पाउडर, तो वो मैंने मतलब शुरुआत से लेकर एंड तक एंड तक क्या बोलेंगे, डिलीवरी के बाद भी मैंने पी है, क्योंकि मेरे डॉक्टर ने बताया था शुरुआत से ही पीने को प्रोटीन एक्स पाउडर। तो अगर आप पी रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि उससे आपकी बॉडी में प्रोटीन वगैरह की कमी नहीं रहेगी। और दूध आप हो सके तो डेली मतलब पीजिए, एक टाइम तो एक ग्लास भर के तो पीजिए। एक आप चाहें तो इसमें थोड़ा थोड़ा ऐड कर सकते हैं, जैसे बादाम भिगो कर खाना। तो स्टार्टिंग के दो तीन महीने मैंने स्किप किया था और उसके बाद फिर तीन महीने के बाद मैंने फिर अपनी डाइट में थोड़ा सा चेंज किया था। आ, तीन चार महीने के बाद, यही मार्च के बाद की बात कर लो जो गर्मी आती है, तो फिर मैंने मतलब थोड़ा सा ये प्रेगनेंसी का मेरा टाइम भी हो गया था, चार साढ़े चार महीने ऐसे कुछ हो गए थे। तो तो तब मैंने मतलब बादाम भिगोना शुरू कर दिया था। रात में सोख करके रख देती थी, बादाम भिगो कर रात में रख देती थी और सुबह उठने के बाद बादाम को छील के एक से दो बादाम, इससे ज़्यादा नहीं खाती थी, बस एक से दो बादाम मैं खाती थी सुबह में। पनीर वगैरह ये अंडे वगैरह लेना मैंने करीब करीब पाँच महीने के बाद मेरे डॉक्टर ने ही सजेस्ट किया था अंडा और पनीर खाने के लिए। तो पाँच महीने के बाद ही उन्होंने बोला था और जब से ही मैंने पनीर और अंडे वगैरह ये सारी चीज़ें स्टार्ट कर दी थी। तो अंडे का आपको ऐसा नहीं है कि दो तीन अंडे खा लिए, ऐसा नहीं करती थी मैं, क्योंकि अंडा भी बोलते ना गर्म होता है, तो डॉक्टर ने तो ऐसा कुछ मना नहीं किया था कि आप दो नहीं खा सकते, तीन नहीं खा सकते, बट मैं अपने नॉलेज के हिसाब से एक ही लेती थी और रेगुलर नहीं कि रोज़ ही रोज़ खा रहे हैं, जैसे एक आध दिन स्किप किया फिर आज अंडे खा लिए, एक दो दिन बाद फिर ऐसे ऐसे करके मतलब थोड़ा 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 लेने लगी थी। तो अंडे भी मैं जैसे बॉईल करके अंडा मतलब उबला हुआ खा लिया, एक से ज़्यादा नहीं, और या फिर उसका ऑमलेट बना के खा लिया। सब्जी कम बनाती थी क्योंकि सब्जी में क्या होता है बहुत ऑयली और मसाला डाल के बनती है सब्जी, तो इस वजह से अंडे की सब्जी तो नहीं खाती थी मैं, पर ये ऑमलेट और भुजिया और ये सारी चीज़ें, बॉयल अंडा, तो ऐसे मैं खाने लगी थी। और हाँ, नारियल पानी, नारियल पानी मुझे डॉक्टर ने शुरुआत से ही लेने के लिए बोला था, तो मैं शुरुआत से ही नारियल पानी भी पीती थी। पर आपको तो पता ही है, अगर आप दिल्ली में रहते हैं या कहीं भी, हर जगह एक तो मिलता नहीं है नारियल पानी, पर जहाँ मिलता है बहुत ज़्यादा महंगा होता है, हर कोई मतलब नहीं अफोर्ड कर सकता है। मैं अपनी बात करूँ तो मैं वीक में तीन नारियल पीती थी, मतलब एक दिन छोड़ के एक दिन नारियल आता था, तो मैं ऐसे ही पीती थी, एक दिन छोड़ के एक दिन। तो डॉक्टर ने बोल रखा था क्योंकि पानी की कमी ना हो और नारियल पानी अच्छा होता है, और मुझे डिहाइड्रेशन भी हो गया था, तो तब से ही मैं नारियल पानी पी रही थी करीब दूसरे महीने से और एंड तक ऐसे ही मैंने पिया है। और कई लोगों ने बताया नारियल जो कच्ची वाली गरी होती है, नारियल जो होता है कच्चा नारियल, वो खाना अच्छा होता है, तो वो भी मैं खाती थी कच्चा नारियल। छः महीने के बाद मेरा टेस्ट थोड़ा सा चेंज हुआ। आ, मुझे बहुत ज़्यादा मीठा खाने का मन होता था, तो मीठे में मैं सिर्फ एक चीज़ खाई हूँ, वो था छेने, जो वाइट रसगुल्ला आप बोलते हैं या छेना बोलते हैं, तो वाइट वाला जो होता है छेना, वो खाया है मैंने। और कभी-कभार जैसे मन होता था चटपटा खाने का, तो उसमें मैं आलू को उबाल के और हरी वाली चटनी जो घर पे ही बना के, मतलब धनिया और मिर्च वगैरह डाल के टमाटर के साथ में, तो आलू उबाल के उसमें वो चटनी मिक्स करके वही मैं खाती थी, तो वो थोड़ा सा चटपटा हो जाता था। तो इस तरह से मैं अपना टेस्ट भी बनाती थी और सारी चीज़ों का ध्यान भी रखती थी। और क्या नहीं खाती थी ये भी मैं आपको बता देती हूँ, जैसे कि फ्रूट्स में पपीता हो गया, और किसी ने मुझे बोला था कीवी भी नहीं खाना चाहिए, तो कीवी भी मैंने पूरी प्रेगनेंसी के दौरान खाई ही नहीं, और पपीता नहीं खाया। तो फ्रूट्स में आई थिंक यही दो चीज़ें थी जो मैंने नहीं खाई। और जैसे कि रामदाना या तिल के लड्डू, तो कोई बोलता था गर्म होता है रामदाना या तिल जो भी होते हैं, कोई बोलता था नहीं ठंडी होती है, तो मुझे कंफ्यूजन रहती थी ठंडा होता है या गर्म होता है। तो जो भी चीज़ मुझे लगता था कि ये गर्म उसकी चीज़ें हैं तो वो मैं नहीं खाती थी। तो सब्जी में मैंने छोड़ रखा था कटहल। कटहल मुझे पता था, मम्मी बताती थी कि कटहल गर्म होता है, तो इसलिए कटहल भी नहीं खाती थी। जैसे बथुआ का साग, आजकल ठंड का मौसम है और बथुआ का साग बहुत ज़्यादा मिल रहा है, तो वो भी मत खाइए क्योंकि बथुआ जो होता है वो गर्म होता है। तो सारी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। पालक का साग खूब दबा के खाइए, पालक बहुत अच्छा होता है हेल्थ के लिए। तो कुछ ऐसा बना रखा था मैंने अपना डाइट रूटीन, सिर्फ उन्हीं चीज़ों को खाना जिनसे मुझे मेरे बच्चे को फ़ायदा हो, यही था। और आई थिंक आपको पसंद आया होगा वीडियो, अगर पसंद आया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना चैनल को। तो प्रेगनेंसी से जुड़े हुए ऐसे बहुत से क्वेश्चंस हैं, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जिनके बारे में मैं आगे ऐसी अच्छी अच्छी वीडियोज़ लाती रहूँगी। तो उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर लीजिए। मैं अपनी डेली रूटीन और डेली व्लॉग्स भी शेयर करती हूँ, तो अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ चैनल पे बने रहिए, जुड़े रहिए। और तो चलिए फिर इस वीडियो को मैं यहीं पर एंड करती हूँ। मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक आप सभी अपना बेहद ख्याल रखिए। Bye bye and take care.